वॉइस क्लियर जा रही है? हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? एक नया टॉपिक जो करंट अफेयर्स में काफ़ी दिन से चर्चा में था, अब हम उसको डिस्कस करेंगे और जो आउटकम आया है उसके कॉन्टेक्स्ट में हम हम बात करेंगे। और भी आर्टिकल्स आएंगे जो हम देखेंगे कि उसका अपडेशन होगा और इस जो अभी तक न्यूज़ में रहा है उसको किस पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे जो इंटेलेक्चुअल है इंडिया में या वर्ल्ड लेवल पे कैसे उसको देखते हैं और इंडिया इस इंडिया को इसमें देखा जाएगा इसका किस तरह से अपने आप को रिप्रेजेंट किया है इस कॉन्फ्रेंस में। कॉन्फ्रेंस का नाम जानने से पहले हम ये भी जान ले, ये हमारा GS paper three mains and geography optional paper में आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़ और जो है कि जीएस पेपर वन प्रीलिम्स का जो होता है इसके लिए आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा। और इसी के साथ साथ ये भी है कि अगर आप अदर कोई एग्जाम्स के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो जो फैक्ट्स होते हैं छोटे छोटे हम उनको भी डिस्कस करेंगे। उन सभी चीज़ों को लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे और आज जीरो से लेके एडवांस लेवल पे जो है कि ट्रिप ट्रिक एंड ट्रिप्स के हिसाब से जो है कि ट्रिक एंड टिप्स के हिसाब से हम आगे अपनी स्टडी को कंटिन्यू करते चले चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रिक्स भी है और टिप्स भी है कि हम जब किसी चीज़ को पढ़ते हैं और आगे हम लॉन्ग टर्म तक उसको रिमाइंड करके रखें तो हमारे लिए एक होना चाहिए कि हमारा पढ़ने का तरीका अलग होना चाहिए। जैसे हम हमेशा बात करते हैं कि पढ़ना, रीडिंग, रीडिंग, राइटिंग, ये दोनों एक तरह से ऐसी है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंडिंग के लिए ज़रूरी होती है। ये क्वालिटेटिव होनी चाहिए, क्वाली क्वालिटेटिव होनी चाहिए, ना कि क्वांटिटिव में होनी चाहिए। ये आपका गुणात्मक रूप से होना चाहिए, क्योंकि जब हम एकेडमी से एकेडमी एकेडमी से अपने कॉम्पिटिटिव कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में अगर आते हैं तो जनरली एक सबसे बड़ा चैलेंजेस ये होता है कि हमें हमें एग्जाम, जैसे हम अपना रूम होता है स्टडी रूम, ठीक है, जो हमारा स्टडी रूम है वहाँ से जो कॉम्पिटिटिव या फिर जो एग्जाम हॉल होते हैं, एग्जाम हॉल जो होते हैं वहाँ तक इंफॉर्मेशन को, ठीक है, इंफॉर्मेशन को लेकर के जाना बहुत चैलेंजेस होता है। जनरली लोग कहते हैं revision and revision and revision again and again, हमेशा हमें करना चाहिए, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आपका पढ़ने का तरीका ट्रेडिशनली ही है तो आपके लिए प्रॉब्लम्स खड़ी हो जाएगी। ट्रेडिशनली है तो इस वजह से ख़राब हो जाएगी मेहनत आपकी, क्योंकि चीज़ें बहुत रिवोल्यूशनरी तरीके से चेंज होती है। जब चेंज होती है तो नेचर ऑफ द क्वेश्चंस बहुत रिवोल्यूशनरी लेवल पे चेंज भी होते हैं और विद इन ये टाइम के अंदर जो है कि इंफॉर्मेशन जो है कि चेंज होती है, तो उसकी स्पीड या उसके कदम से कदम मिला करके चलना भी ये चैलेंजेस की बात होती है। जैसे अगर मैं बात करूं आप लोगों से, अगर पहले क्या होता था, आज से पाँच सात दस साल पहले क्या होता था, एक क्वेश्चन पूछा जाता था तो उसका काफ़ी ट्रेंड चलता था। दूसरी, अब आज के समय में यह है दो महीने डेढ़ महीने पीछे तक के इन्फॉर्मेशन को आपको शेयर करना होता था। तीसरी चीज़ ये है कि उसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को ले लेते तो उसी में से सौ क्वेश्चन का सिक्सटी सेवेंटी आउट ऑफ हंड्रेड का आ जाता था। लेकिन आज भी वो यूजफुल है, लेकिन हंड्रेड परसेंट यूजफुल नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको अपडेशन की ज़रूरत होती है, नए सवाल बहुत तेज़ी से फॉर्मेशन होते हैं। आज की जो हमारी टॉपिक है, हम टॉपिक को डिस्कस करते हैं कि टॉपिक जनरली क्या है। अभी देखिए conference of party COP 28 हुआ है यूएई में, ठीक है, यूएई दुबई, दुबई, दुबई में ये कॉन्फ्रेंस हुआ है 2023 का। ये 30 नवंबर से लेके 12 दिसंबर तक चला, लेकिन इसको एक दिन और बढ़ा दिया गया था। क्यों? क्योंकि उस जो अग्रीमेंट, जो रिकॉर्ड आया हुआ था, जो फाइनल, अ, बुक्स बनने वाली थी, उस पे जो है कि लोग सहमत नहीं हुए, इस वजह से एक दिन और जो है कि बढ़ाया गया। और बढ़ाने के साथ ही साथ यह भी हमें देखने को मिला कि जो हम मेजर रीजन था, मतलब फेस आउट, फेस आउट को लेकर के था, तो ये फेस आउट का जो फ्रेश था इसको हटा करके ट्रांजिशनिंग, ट्रांजिशनिंग कहाँ पे, रिन्यूएबल एनर्जी पे, रिन्यूएबल एनर्जी, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर नवीनीकरण ऊर्जा पे जो कि अग, अपनी सहमति लोग जाए। ट्रांजिशन, ट्रांजिशन का मतलब ये हो गया आपका नॉन, नॉन रिन्यूएबल, रिन्यूएबल एनर्जी से आपको रिन्यूएबल एनर्जी तक जाना है, रिन्यूएबल एनर्जी पे जाना है। और इससे पहले ये कहा जा रहा था कि जो आपका कॉन्फ्रेंस है या फिर जो चीज़ें हैं वो जो आप रिन्यूएबल, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी से आप सीधे जंप करके आप जाइए, मतलब आप पूरी तरह से रिन्यूएबल पे चले जाइए, ठीक है। बट अब इसमें ट्रांजिशनिंग में क्या बोल दिया गया, आप धीरे धीरे ट्रांजिट करिए 2030 तक, ठीक है, 2030 तक आप 25% करिए, ठीक है। अब 2050 तक आप जा कर के 50% करिए और 2070 या आगे जा कर के कुछ समय के बाद 100% आप जो कि रिन्यूएबल एनर्जी पे जो है कि डिपेंडेंस हो जाए। जैसे इंडिया ने अपना टारगेट रखा है 2070 तक नेट जीरो इमिशन।
एमिशन को टारगेट रखा है, ये हम सभी लोग जानते हैं। अभी तक ये जो फैक्ट्स भी था कॉन्सेप्ट, अब हम आगे करके चलेंगे आगे। तो यहाँ पे मैं दो डायरेक्शन में आप लोगों को लेके चलूँगा। एक तो ये है जो कॉन्फ्रेंस हो रही है अभी जो 28 हुई है 2023 की, इसको लेकर के, और ये जो हो रही इंसिस्ट किसको कर रही एनर्जी सेक्टर को। एनर्जी सेक्टर में जनरली हम बात करेंगे रिन्यूएबल एनर्जी की, रिन्यूएबल एनर्जी की हम बात करेंगे जो नवीनीकरण ऊर्जा, ऊर्जा को लेकर के हम बात करेंगे। और यहाँ पे जो Conference of Parties 2023 की हो रही है हो गई, क्योंकि वो 30 नवंबर से लेकर के आपका 13 दिसंबर तक चली है। 2024 का, ठीक है, 2024 का Conference of Parties 29 जो कि अजर अजरबैजान में बाकू में होगी। अब हम अजरबैजान का लोकेशन आपको आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। अब देखिए हमने क्या कहा, जो अजरबैजान है ये जो यहाँ पे देख सकते हो ये अजरबैजान, बाकू इसकी कैपिटल है, एक कैस्पियन सी से लगती है। बात देखिए, और 2024 का यहाँ से मैं इरेज कर रहा हूँ, 2024 का अभी 2023 है और ये 2024 आने वाला है। तो 2023 में COP Conference of Party 28 जो हुई है ये कहाँ पे ये यूएई में हुई है, इसको कहते हैं दुबई, दुबई की यूएई की कैपिटल दुबई। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं दुबई रियल में कहाँ। देखिए ये आपका दुबई पड़ जाता है जो गल्फ कंट्री है, ठीक है। ये ये आपका पूरा जो मैं रेड कलर से मार्क कर रहा हूँ ये आपका दुबई का लोकेशन है, क्योंकि यूएई यूएई कंट्री यूनाइटेड अरब अमीरात है। और यहाँ पे ये जो कि आपका दुबई पड़ता है, ये पर्शियन गल्फ से इसका इंटरनेशनल बॉर्डर लगती है, गल्फ ऑफ ओमान से भी इसका इंटरनेशनल बॉर्डर लगता है। आई होप कि ऑल ऑफ you clear. अब इसके साथ इसका इंटरनेशनल जो बॉर्डर लगता है किससे लगता है, सबसे पहले देखें कतर, कतर की कैपिटल दोहा उससे लगता है, ओमान से लगता है, और जो है कि सऊदी अरेबिया, तीन कंट्री से लगता है और दो वाटर बॉडी से लगता है। देखिए अब फिर से यहाँ पे मैं आपके साथ क्लियर करना चाहता हूँ, यूएई इसकी कैपिटल दुबई है, दुबई है, यूएई का फुल फॉर्म है यूनाइटेड अरब अमीरात है। और ये जो इसकी वाटर बॉडी से, ठीक है, वाटर बॉडी से जो लगता है ये आपका पर्शियन गल्फ से लगता है, पर्शियन गल्फ से लगता है पहला। और दूसरा जो है कि गल्फ ऑफ गल्फ ऑफ ओमान जो है उससे लगता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कंट्री से जो बॉर्डर लगती है, लैंड बॉर्डर लगता है, तीन कंट्री से लगता है। एक आप कुवैत यहाँ पे देख सकते हो, सॉरी कतर, ठीक है, कतर की राजधानी दोहा है, ठीक है, वहाँ पे लगता है। दूसरी सऊदी अरेबिया से लगता है, जिसकी रियाद कैपिटल है। क्या है? रियाद कैपिटल है। और तीसरा जो बॉर्डर लगती है ओमान, ठीक है, ओमान से लगता है। और जिसकी बॉर्डर है मुस्काट, मुस्कैट से में है इसकी कैपिटल। तो ये हो गया क्लियर कि हमें सऊदी अरेबिया का लोकेशन पता हो गया मैपिंग का। अब इसके बाद चलते हैं, अभी यहाँ पे एक क्लियर हो गया। अब दो COP conference of party COP 29 2024 का कहाँ पे होगा? अजरबैजान में, ठीक है, अजरबैजान, अजरबैजान में होगा। अब अजरबैजान का हम लोकेशन देखते हैं तो ये जनरली आपका वेस्ट एशिया या फिर एशिया, वेस्ट एशिया में जनरली देखा जाता है। और इसकी जो वाटर बॉडी लगती है, इसका जो कैपिटल है, अजरबैजान की जो कैपिटल है बाकू, ठीक है, बाकू जो इसकी कैपिटल है वहाँ पे जो है कि ये ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा 2024 का। अब इसके बाद इसकी जो वाटर बॉडी से लगता है बॉर्डर, वो वाटर बॉडी है आपकी कैस्पियन सी, ठीक है, कैस्पियन सी एक तरह का लेक है ये, लैंड लॉक है। अब इसके साथ ये भी देखना है कि इसका लैंड बॉर्डर किससे लगता है, ठीक है। लैंड बॉर्डर देखिए जनरली अब यहाँ पे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि लैंड बॉर्डर क्या-क्या लगता है। सबसे पहले आप देखेंगे कि रसिया से इसका लगता है, ठीक है, रसिया से लगता है। और दूसरा आए जॉर्जिया से लगता है, इसका अजरबैजान का जियो और जिया से लगता है। और तीसरा अर्मेनिया से लगता है, अर अर्मेनिया से, अर्मेनिया से इसका इंटरनेशनल बॉर्डर डिस्प्यूट भी है। अब इसके साथ जो है कि ईरान से भी लगता है, किससे लगता है? ईरान से भी इसकी बॉर्डर लगता है अजरबैजान का। अब इसके बाद जो कैस्पियन सी है, फिर यहाँ पे मैं वर्ड यूज कर रहा हूँ कैस्पियन सी, एक सेकेंड थोड़ा सा हमें टाइम दे दें आप, ठीक है, कैस्पियन सी, कैस्पियन सी। अब कैस्पियन सी से यहाँ पे सवाल भी पूछा गया कितनी जो है कि कंट्री, कंट्री जो, जो है कि इसकी बॉर्डर लगती है। देखिए जनरली पाँच से छः लगती हैं। सबसे पहले देखिए आपका रसिया लग जाता है आर से, दूसरा कजाकिस्तान लग जाता है, तीसरा तुर्कमेनिस्तान लग जाता है, फिर उसके बाद चौथा है आपका ईरान, ईरान से लग जाता है, पांचवा है जो आपका ये किससे लगता है, अजरबैजान से लगता है, ठीक है, अजरबैजान। तो ये पांच कंट्री से इनका इंटरनेशनल बॉर्डर टच करता है। आई होप कि ऑल ऑफ यू मैपिंग के थ्रू लेकर के। और इंडिया का लोकेशन देखना चाहेंगे तो ये इंडिया का लोकेशन है, ठीक है, ये इंडिया और इंडिया के के वेस्ट में पड़ता है, ये हमने बता दिया। इसी के साथ एक और भी मैं ऐड ऑन करना चाहता हूँ, 2000, ठीक है, 28 का जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 33 होगा, मे बी में भी हो सकता है कि इंडिया इसका आज ये प्रेसिडेंटशिप के रूप में काम करे। आगे देखेंगे कि क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन एक साल पहले ही बस डिसाइड करा, ये ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवन में डिसाइड करेगा। जैसे अभी 2023 का भी हुआ है तो 2024 का जो कि डिसाइड कर दिया कि बाकू, ठीक है, बाकू अजरबैजान, ठीक है, और अजरबैजान में जो है कि 2024 का जो Conference of Party 29 organise करवाया जाएगा, ये क्लियर हो गया। अब मैपिंग का सवाल हो गया भैया। अब हम आते हैं जो है कि बात करेंगे किसको लेकर के, यहाँ पे जो अभी तक Conference of Party हुई है उन सभी चीज़ों को लेकर के हम यहाँ पे दो सेक्शन ले रहे हैं। एक तो ये कॉन्फ्रेंस, देखिए अब बैकग्राउंड यहाँ से लेकर के चलेंगे, ग्राउंड बैकग्राउंड को यहाँ से लेकर के चलेंगे, बैकग्राउंड को यहाँ से लेकर के चलेंगे और इसको बैकग्राउंड में क्या इशू चल रहा है, इशू इशू में जैसे नवीनीकरण ऊर्जा, जैसे हमने कहा Conference of Party, ठीक है, Conference of Party होती है और इस समय जो इसमें इशू चल रहा है global warming, global climate change और क्लाइमेट चेंज को रोकने या बढ़ाने के लिए जो हमारी एनर्जी, एनर्जी को लेकर के, और एनर्जी में हम ज़्यादा फोकस किस पे कर करवाने की कोशिश कर रहे हैं, रिन्यूएबल एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के हम ज़्यादा इंसिस्ट कर रहे हैं। तो हम Conference of Party को हम शुरू करेंगे जब 1992 से हुआ था और अब तक आएंगे 2023 और जो 2024 में होने वाला है वहाँ तक हम लेकर के चलेंगे। हम सभी जानते हैं कि 1992 में फर्स्ट क्लाइमेट चेंज इसमें हुआ था, लेकिन इससे पहले भी एक हुआ था जो कहते हैं 1972 में ऑर्गेनाइज करवाया गया था, राइट। इस चीज़ को ले लिए। अब इसी के साथ ये भी है यहाँ पे, एक सेकंड मैं यहाँ पे थोड़ा सा राइट। अब एक कि हम यहाँ से 1972 से लेकर के 1992 एंड फिर उसके बाद 1997 आएंगे, फिर 2015 एंड एट प्रेजेंट टाइम में, एट प्रेजेंट प्रेजेंट में आएंगे 2023 का, और फ्यूचर में हम लेकर के चले जाएंगे फ्यूचर का 2024 में Conference of Party जो हुई थी। इधर क्लियर, ये इतना हो गया। हम इसको बैकग्राउंड लेके चलेंगे। जब हम यहाँ पे इसको ख़त्म कर लेंगे पहला सेशन, फिर दूसरा सेशन पे हम चलेंगे एनर्जी लेकर के कि जनरली जो बातें हो रही हैं क्लाइमेट चेंज को क्या है, कैसे चल रहे हैं, राइट। तो अब हम यहाँ पे आते हैं, हम अब के साथ डिस्कस करना शुरू करते हैं। अब से यहाँ पे थोड़ा सा मैं इसको जूम आउट कर लिया, ठीक है, थोड़ा सा बढ़ा लिया।
अब देखिए यहाँ पे कॉन्फ्रेंस है UNFCCC इसके अंतर्गत करवाया जाता है, United Nation Framework Convention on Climate Change को लेकर के करवाया जाता है। और ये जो कि 1992 से होता है, 1992 में एक जॉइंटली निकल करके आता है और इसका सेक्रेटरीट किया गया और यहीं से जो कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी कोप का जो कि शुरुआत की जाती है। सबसेक्वेंटली इसको सेटअप किया गया due course of the time करके किया गया और टाइम लाइन इसको बताया गया कि मिलस्टोन UNFCCC पॉलिसी फॉर्मेशन को करेगी। देखिए फिर उसके बाद जो Indian world meteorological organisation, United National Environment Protection establishment किया गया, जो इसने इस्टेब्लिश किया I P C C international intergovernmental panel on the climate change पे। ये एक तरह का ऑर्गेनाइजेशन है या फिर एक समय कमेटी है बोल सकते हो, जो कि इन्वायरमेंट को लेकर के एनालिसिस वगैरह करती है। पहले I P C, I P C C, I P C C ने पहले अपनी रिपोर्ट जो है कि पब्लिश किया, इमिशन को लेकर के अपने कुछ असेसमेंट दिए। अभी तक 6 असेसमेंट इसकी रिपोर्ट आ चुकी है। इसने अब बहुत ही चिंता जाहिर किया है, कहा कि अगर ये 2 सेंटीग्रेड के ऊपर तापमान गया तो पूरा विश्व खत्म हो सकता है, लेकिन हमें कोशिश करनी चाहिए 1.5 सेंटीग्रेड के नीचे ही हमें तापमान इंडस्ट्रियल लेवल से बराबर होना चाहिए, प्री इंडस्ट्रियल लेवल से लेकर के। फिर उसका बाद 1992 में किया गया तो जो आया UNFCCC आया, लेकिन Earth Summit में हुआ है ना, यहाँ पे 1992 में Earth Summit किया गया, ठीक। अब यहाँ से तीन जो है कि ऑर्गेनाइजेशन तीन सेक्टर में निकले, जैसे पहला निकला UNFCCC, ये क्लाइमेट चेंज से निकला। तो दो, दो जो अलग निकला, एक convention on convention United Nation convention on biological diversity पे निकला, ठीक है। दूसरा किस पे निकला, बायोडाइवर्सिटी पे निकला। और तीसरा आपका डेजर्टिफिकेशन पे निकल करके ये तीन ऑर्गेनाइजेशन मैं यहाँ फिर से मेंशन कर रहा हूँ, ठीक है। जब रियो, रियो Earth Summit होती है, जो समिट होती है, तो यहाँ से तीन ऑर्गेनाइजेशन निकलते हैं 1992 से, ठीक है। पहला जो निकलता है U, UNFCCC निकलती है। दूसरा जो निकलता है, अ, United Nation Convention of Biodiversity पे निकलती है। तीसरा निकलता है United Nation Convention on Desertification पे, ठीक है, डेजर्टिफिकेशन पे निकलता है, ठीक है, डेजर्टिफिकेशन पे ये निकल करके आता है। अब ये देखिए ये किसका क्या है, UNFCCC का क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है, ठीक है, क्लाइमेट चेंज से इसका क्या है, क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड है। बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए जो कि बनाया गया है, प्रोटेक्ट करने के लिए, और डेजर्टिफिकेशन के लिए जो बनाया गया था, जैसे मान लीजिए कि कोई एग्री, एग्रीकल्चर फार्म है, due course of that time drought आने की वजह से, ठीक है, मतलब सूखा उखा पड़ने की वजह से या फिर पेड़ों के कटाव करने की वजह से ये जो पूरी जो है कि आप बोल सकते हो कि डेजर्ट बन गया। डेजर्ट मरुस्थल होता है ना शायद हिंदी का वर्ड, ठीक है, मरुस्थल के रूप में, मरुस्थल। मरुस्थल का मतलब कोई घास भूस वहाँ जानवर संभव जीव है ही नहीं। ये तीन कन्वेंशन एकदम वेरी और क्लियर आपको होना चाहिए यहाँ पे जो कि निकल करके आता है। अब इसके बाद हम ये आते हैं United Nation Framework Convention on climate change पे, जो ये एंटर करता है बाद में फोर्स में ला करके मतलब काम करना शुरू करता है, और जब काम करना शुरू करता है तो वहीं से कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी का जो कि होता है। तो ये जो तीनों लोग हैं यहाँ पे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी इसकी भी होती है, इसकी भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी होती है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी इसकी भी होती है और इसकी भी होती है conference of party. Every two year पे एक ऑर्गेनाइज करवाते हैं। 1992 में पहला, 1995 में पहला जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी बर्लिन में करवाया गया और ये इस्टेब्लिश किया गया मंडेट कि मतलब इसको आगे बढ़ाना। फिर उसके बाद 1996 में हुआ, 93, 97 में आया और 97 का ये जो है कॉन्फ्रेंस, जैसे मैंने कहा यहाँ पे आप देखिएगा, मैंने कहा ना कन्वेंशन 92 और 97, ठीक है। 97 में ही क्योटो, Kyoto Protocol, Protocol जो है कि निकल करके आया और 2005 में क्या आया आपका Paris climate agreement, Paris protocol निकल करके आया ये। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट्स रहे हैं, तो हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट बन जाता है कि जो दो नाइनटीन नाइन्टी सेवन में Kyoto Protocol आता है उसका जो कि 2005 से लेकर के 2015 तक इसका ड्यूरेशन था क्लाइमेट चेंज को लेकर के। फिर 2015 से लेकर के आपका ट्वेंटी ट्वेंटी, अ, 2030 तक आपका पेरिस क्लाइमेट अग्रीमेंट चल रहा है, ठीक है। अब आगे आते हैं, Kyoto Protocol को रेटिफाइड किया गया और इसको 2001 में रेटिफाई किया गया और 2005 से जो है कि इसको लॉन्च किया गया कि नहीं ये काम करेगा। Due course of the time ये ऑर्गेनाइजेशन होता रहा और लास्ट में जो अभी लास्ट मेजर जो हुआ था उसको लेके 2015 में, 2015 में जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी हुई थी उसको Paris climate agreement COP 21, ठीक है, COP 21 जो है कि निकल करके आया। इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि हमारा क्लाइमेट भी अग्री हुआ। फिर इसके बाद जो इम्पोर्टेंस कुछ आर्टिकल्स निकल करके भी आए, जिसको कुछ वर्ड्स निकल करके आए due course of the time, जैसे Kyoto Protocol था, इसका जनरली वही था कि जब मतलब ये जापान में अडॉप्ट किया गया, मतलब 1997 में हुआ था, और ये जो फोर्स में आया था 2005 में फोर्स में आया हुआ था, ये भी हमने डिस्कस कर लिया। फिर इसके बाद कुछ और छोटे-छोटे जो है कि स्टेप लिए गए, जैसे लॉस एंड डैमेज वगैरह का बातें आती हैं उसको लेकर के। अगर मेन ऑब्जेक्टिव की बात करें तो देखिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट थ्रू ट्रांसफर की बात की जाती है, टारगेटिंग रिड्यूसिंग इमिशन की बात किया जाता है, फिर इनकरेज जो है कि इमिशन रिडक्शन एफर्ट्स को भी जो है कि मैनेज करने के लिए प्रयास किए गए, due course of the time को किया गया। फिर उसके बाद हम आते हैं जो अगला हमारा कन्वेंशन बनता है उसको लेकर के, ठीक है, कानून 2016-17 ऐसे मतलब हर साल होता रहा। लेकिन जो हमारे लिए मेजर इंपॉर्टेंट है, जो हमें लगता है कि नहीं वहाँ से सवाल पूछे गए, उनको हम कॉन्फ्रेंस करते हैं। जैसे पेरिस क्लाइमेट अग्रीमेंट की हम बात करें, टू सेंटीग्रेड 1.5 के एबव नहीं होना चाहिए प्री इंडस्ट्रियल टाइम के। और यहीं से एक निकल कर एनडीसी निकल कर आता है, nationally determined contribution. Nationally determined contribution को लेकर के यूपीएससी ने सवाल भी प्रीलिम्स में पूछा है, मेंस में भी पूछा है। इस सभी चीज़ों को लेते हुए एक चीज़ हमारे पास आती है, एक सेकंड थोड़ा सा हमें टाइम दीजिए। ओके, तो अब क्या है कि यहाँ पे एनडीसी आती है, तो इसका ये मतलब होता है, कोई भी एग्जांपल के लिए मैं ले रहा हूँ, जैसे इंडिया है, इंडिया ने मतलब क्या स्टेप लिया है, स्टेप क्या लिया है फॉर द climate change से निपटने के लिए, तो इसलिए nationally determined contribution, determined contribution के लिए क्या आपने काम किया, यही जो कि एनडीसी बोलते हैं। ठीक है, अब इसके बाद ये भी आते हैं, आगे हम आकर के बात करते हैं जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ लॉस एंड डैमेज को लेकर के। ठीक है, एक सेकेंड थोड़ा सा हम देख लेते हैं। हाँ, लॉस एंड डैमेज का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो यही हमें ज़रूरत है कि लॉस एंड डैमेज का मतलब, जैसे मान लीजिए अभी मिचाहुंग जो कि साइक्लोन आया है, ठीक है, साइक्लोन आया, तो जब साइक्लोन आया तो उसने बहुत ज़्यादा चीज़ें डिजास्टर लेकर के आया, डिजास्टर लेके आया और उससे बहुत से लॉस हुआ। लॉस का मतलब प्रॉपर्टी लॉस हुई इकोनॉमिकली, डैमेज हुआ, डैमेज क्या हुआ, ब्रिज, बिल्डिंग, जो भी चीज़ें वो डैमेज हुआ। तो इनको लॉस एंड डैमेज को मैनेज कैसे किया जाए, ठीक है, मैनेज करने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको फाइनेंस चाहिए। ठीक है, तो फाइनेंस की बात होती है, तो जब फाइनेंस की बात होती है फिर यहाँ पे मैं बैकग्राउंड ले रहा हूँ। जब हम कहते हैं लॉस एंड डैमेज को लेकर के क्या मतलब होता है, जैसे कोई नेचुरली अननेचुरल डिजास्टर आता है, डिजास्टर आता है तो उससे जो है कि डैमेज होता है इकोनॉमिकली, और जो डैमेज होता है तो इसको रिकवर करने के लिए, इसको या फिर मैनेज करने के लिए, ठीक है, मैनेज करने के लिए ज़रूरत क्या पड़ती है, सबसे पहले फाइनेंस की होती है। जैसे इस समय तमिलनाडु में सेंट्रल गवर्नमेंट भी हेल्प कर रही है, स्टेट सरकार भी कर रही है साइक्लोन से। और दूसरी ये भी चीज़ है कि इसमें ये भी है कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है वो किसकी वजह से, जो कि जो वेस्टर्न कंट्री हैं, ठीक है, ये जो है कि फाइनेंशियली सपोर्ट करेंगे, प्लस टेक्नोलॉजी भी देंगे, जिससे हम अपने डिजास्टर या फिर जो भी नेचुरल अननेचुरल मतलब डिजास्टर होता है, क्लाइमेट चेंज हो रही है, उससे निपटा जा सके। और ये जो लॉस एंड डैमेज है ये सबसे ज़्यादा यूजफुल के लिए जो है जो आइलैंड कंट्री है, आइलैंड कंट्री जैसे फिजी, फिजी एक ऐसी कंट्री है पैसिफिक ओशन में, एक ऐसा मतलब रही है कि अब तक की जो Conference of Parties 28 हो चुकी है, 28 अब तक, एक से लेकर 28 तक, पहली ऐसी छोटी कंट्री जो कि ऑर्गेनाइज करवाया था।
तो इस वजह से हमें ये भी पता होना चाहिए। तो इनको क्या है कि इनका आइलैंड में होते हैं, क्लाइमेट चेंज होता है, आइस मेल्ट होती है, बर्फ़ का पिघलना होता है, सी का लेवल ऊपर उठता है, तो छोटे छोटे आइलैंड डूब जाते हैं या डूब जाएंगे, तो इसलिए इनको खतरा है। तो इसलिए ज़्यादा रिक्वेस्ट करते हैं कि क्लाइमेट चेंज को रोकिए, नहीं तो सबसे बड़ा नुकसान किसको होगा, जो आइलैंड कंट्री है इनको लेकर के जो कि नुकसान भुगतना पड़ेगा। अब आगे आकर के हम डिस्कस करते हैं कि क्या है। और देखिए फिजी, मैं बता रहा हूँ ना, यहाँ पे फिजी ऐसा फर्स्ट स्मॉल आइलैंड रहा है कि जो क्लाइमेट चेंज से निकटने के लिए जो कि इसने काम किया। फिर उसके बाद हम आते हैं जो Conference of Party 26 हुई, 27, 28, जो कि 28 अभी तक हुई है हमारी, 28 हुई है अभी हमारी कहाँ कहाँ पे 2023 का यू ए ई, यू ए ई और दुबई में हुई है। और दो twenty COP twenty nine, COP twenty nine कहाँ पे होगा 2024 का, ठीक है, बाकू, बाकू जो अजरबैजान का कैपिटल है। आगे देखेंगे आगे क्या होता है, ठीक है। तो ये हमारा क्लाइमेट चेंज था। अब हम देखिए यहाँ पे एनर्जी को लेकर बात करें जो अभी यहाँ हुआ है। अब थोड़ा सा बैकग्राउंड हम ले रहे हैं, ठीक है, कहाँ पे आए हैं, COP28 अभी जो हुआ है यू ए ई दुबई में, दुबई इसकी कैपिटल है। यहाँ पे हुआ तो जनरली सबसे बड़ा जो इशू था, इशू था आपका फेस आउट, फेस आउट को लेकर। फेस आउट का मतलब ये है कि आप कंप्लीटली जो है कि जैसे कोल है, कोल को हटा दीजिए, कोल को हटा करके आप रिन्यूएबल एनर्जी पे चले जाएं। रिन्यूएबल एनर्जी पे, रिन्यूएबल एनर्जी में से solar, winds, thermal and other कोई सी एनर्जी पे चले जाओ। तो अब इसमें क्या है, जैसे इंडिया है, इंडिया, इंडिया के 80% जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है, एनर्जी रिक्वायरमेंट, ठीक है, रिक्वायरमेंट जो है ये किस पे डिपेंडेंट है, कोल पे डिपेंडेंट है। तो ऐसा तो संभव है ही नहीं कि पूरी तरह से फेस आउट करके जो है कि उस पे चला जाए। तो ये जो फेस आउट का बात चल रहा था ये पिछले का पिछला मतलब 2022 एंड इससे पहले 2023 ग्लासगो, ग्लासगो में हुआ था यूनाइटेड किंगडम में, वहाँ से ही ये वर्ड घूम रहा था पूरे विश्व में, ठीक है, घूम रहा था। तो 2022 में भी बचा जो कि आपका इजिप्ट में हुआ था, इजिप्ट में हुआ था COP, COP 27, ठीक है, ये 26 हुआ था। तो अब क्या हुआ, यहाँ से बचते बचाते 2023 का जब हुआ Conference of Party सऊदी अरेबिया यहाँ पे यूनाइटेड अरब अमीरात में, तो यहाँ ला करके जो डेवलप्ड कंट्री थे फेस, फेस आउट। अब फेस आउट के साथ एक वर्ड और यूज होता था, फेस, रुकिए यहाँ पे मैं बड़ा लिखता हूँ, फेस आउट। फेस आउट से पहले एक वर्ड और यूज करता था लोग, क्या था, फेस डाउन, फेस डाउन को यूज करा जाता था इसी कॉन्टेक्स्ट, लेकिन फेस डाउन से कहीं कि नहीं मजा आ रहा, तो ये अब क्या कर दिए, फेस आउट, मतलब पूरी तरह से बाहर जाइए। तो अब जो डेवलपिंग कंट्री थे जिनको रिक्वायर थी अभी विकास करने के, अपने देश के लोगों को आगे बढ़ाने की, ये ठान लिए कि भैया हम टस से मस नहीं होंगे। अभी तो आप फेस डाउन की बात कर रहे हो, फेस आउट की बात कर रहे हो, कहाँ से संभव है? आप climate change के पीछे आपका पूरा रोल रहा है, ठीक है, और, और हम ही के ऊपर जो कि आप दबाव डाल रहे हो, और ऊपर से आप लोग हमसे प्रॉमिस भी किए थे कि हम फाइनेंशियली एंड टेक्नोलॉजिकली हेल्प करेंगे, और वो कहाँ है जो आप hundred billion dollar every year की बात किए थे, कहाँ गया भैया? ये बात किए थे आप दो हज़ार बीस से जो है कि आप लोग हमें hundred billion dollar developing country को देंगे, जिससे टेक्नोलॉजिकली या फाइनेंशियली हेल्प होगा climate change से निपटने के लिए, और आपने तो दिया ही नहीं। और ऊपर से आप कह रहे हैं कि हम फेस आउट कर ले पूरा एनर्जी से, रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ चल जाएं, नॉन रिन्यूएबल एनर्जी से, तो कहें कि नहीं भैया ठान लिए। अब नौबत ये आई कि कोई कंक्लूजन ही नहीं निकलने को तैयार था। तो अब ये एक वर्ड दिया ट्रांजिशनिंग, ट्रांजिशनिंग, ट्रांजिशनिंग का मतलब है धीरे धीरे आप, मतलब यही फेस डाउन का ही वर्ड फिर से एज ए ट्रांजिशनिंग के रूप में आ गया। जैसे मान लीजिए अभी आप कोल पे कितना कर रहे हैं, कोल पे मान लीजिए अस्सी परसेंट है, तो दो हज़ार ये तेईस चल रहा है, तो हो सकता है कि दो हज़ार तीस तक आते आते ये आप पचास परसेंट लाइए, ऐसे लाते लाते एक समय लाइए, एक कंप्लीटली फेस आउट कर लीजिए जो इमिशन करती हैं, climate change को नुकसान पहुंचाती हैं। तो डेवलपिंग कर रहा है, इट्स ओके, हम रे-, लोग रेडी हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम लोग तो कोशिश कर ही रहे हैं कि climate change को रोका जाए, लेकिन आप ही लोग हैं हमें डबल बर्डन दे रहे हैं। डबल बर्डन का मतलब है पूरा climate change करके आप भाग गए, और दूसरी तरफ हमसे ही कह रहे हैं कि अपनी ग-, गलती आप लोग किए और गलती को हमसे सुधरवा रहे हैं, तो कहें कि नहीं भैया ऐसा नहीं, वो, वही वाली बात आ गई ना, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। तो कहने का ये ऑब्जेक्टिव था कि जो पूरा वर्ड है ना, दो भाग में डिवाइड है UNFCCC के द्वारा, जैसे अनेक्स, अनेक्स और एक है नॉन अनेक्स, अनेक्स। तो अनेक्स में वेस्टर्न कंट्री है, कंट्री है, और इसमें आपका डेवलपिंग, डेवलपिंग कंट्री है, कंट्रीज हैं, स्पेशली इसमें इंडिया, चाइना जैसे लोग आ जाते हैं, और इसमें यूएसए, यूरोपीय यूनियन, ऑस्ट्रेलिया, ये लोग आ जाते हैं। तो इसका यही है कि भैया आप लोग इनको मदद करिए किसी भी हालत में, तो ये चीज़ें हो। तो जो निकल कर, और इसके बाद एक चीज़ और निकल कर ट्रिपलिंग, ट्रिपलिंग, ट्रिपलिंग का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए आप रिन्यूएबल एनर्जी को, रिन्यूएबल एनर्जी आप यूज करते हैं दस परसेंट, ठीक है, तो दो हज़ार तेईस है, ठीक है, और दो हज़ार तीस तक आप एक काम करिए ना, इसको थर्टी परसेंट तक लेके चले जाइए, तो ट्रिपलिंग हो जा रहा है। तो ये वर्ड जो यूज किए हैं हमारे जो क्लाइमेट चेंज में चल रहा था, COP Conference of Parties को लेकर के सारी चीज़ें हमने डिस्कस किया, और मुझे उम्मीद है कि हम जो बताना चाह रहे थे आपको कि कैसे कैसे वर्ड डिवाइड है, क्या क्या प्रोसेस है, कैसे आगे बढ़ा, Kyoto Protocol आया, फिर लॉस एंड डैमेज, सभी बहुत सी और भी चीज़ें होती हैं, बट हम एक आपको ओवरऑल व्यू देने की कोशिश किए हैं। Is that clear? तो मुझे उम्मीद है कि आप ज़रूर इसको लाइक पसंद करेंगे और मुझे ये भी उम्मीद है कि आप अपना अच्छा फीडबैक देंगे। देखिए, जब तक आप किसी भी टीचर को हंड्रेड परसेंट नहीं देंगे तब तक आप उस टीचर को नहीं समझ सकते, और आप कैसे जज करेंगे कि आप नए जो कि कंपटीटर हैं, और आप कैसे जज करेंगे कि ये टीचर सही और एक टीचर, टीचर जो है कि सही नहीं पढ़ा रहा है। तो आपको पहली बात तो टाइम देना पड़ेगा, टाइम दीजिए, फिर उसके बाद जो कि टीचर को एनालिसिस करिए और टीचर से कम्युनिकेट करिए कि नहीं क्या करना है, कैसे करना है और कहाँ तक। आज के लेक्चर में इतना ही, तब तक के लिए thank you, thank you very much, जय हिंद, जय भारत।